नमस्कार, मैं balkrishnamuley और आज हम बातचीत करेंगे बाबाजी satyanarayan जी मौर्य जी से। मौर्य जी, आपका स्वागत है TALK के स्पेशल सेगमेंट वॉरियर के भीतर।
नमस्कार, नमस्कार।
आपको एक वॉरियर की भांति देखा जाता है, जिस तरह से जिस अंदाज में आप 92 के दौर से देखा जाए तो जिस तरह ramjanmbhumi के लिए काम करते हुए देखे गए, आप स्पेशल प्रोग्राम करते थे, कहीं ना कहीं जन जागरण के कार्य को इतना अच्छे तरीके से करते थे कि युवाओं में जोश भरकर रख देते थे। कई बार मैंने भी आपके कई कवरेजेस की और उस पर ये देखा है कि ऋतुम्बरा जी ने जितना प्रभावित किया है उतना ही आपने जो चौराहे चौराहे खड़े रहकर अपनी जो एक आर्ट की जो कला है, कला जो है उसके माध्यम से एक ओजस्वी वक्ता के रूप में लोगों को जागृत किया। कैसे याद करते हैं उन दिनों को? और ख़ास बात तो ये है कि अब आपको ramjanmbhumi के प्राण प्रतिष्ठा समारोह का इन्विटेशन भी मिल चुका है, कितनी प्रसन्नता मन में?
प्रसन्नता तो जब वो गुलामी के कलंक को हटाया था तो प्रसन्नता उस समय हुई थी। फिर छोटा मंदिर बनाया तो मन में ये तो हो गया था कि राम जी अपनी जगह बैठे हैं, पर वो मेरी कविता थी, मंदिर तो बन चुका उसे अब केवल भव्य बनाना है, टाट हटाकर ठाट बाट से स्वर्ण शिखर तक जाना है। क्योंकि तब तो मेरे पास जो बैनर का कपड़ा था गुलाबी रंग का, उसमें जल्दबाजी में, क्योंकि मार्केट बंद थे, कर्फ्यू लगा हुआ था, तो उससे मंदिर बना के आ गए थे। और ये बड़े सौभाग्य का विषय है कि प्रभु राम जी हम, हम लोगों के बनाए हुए हमारी सेवा परमात्मा ने स्वीकार की। तो मैं कई बार बोलता था, लोग बोलते थे, मन में दर्द हमको भी होता था, लोग बोलते थे राम खुले मंदिर में बैठे हैं। तो मैं कई बार बचपन में लोग कविता सुनाते थे, मिले खुश्क रोटी जो आज़ाद होकर गुलामी के हलवे से होती है बेहतर। तो मैंने कहा, लोग कहते थे कि जो कहते हैं राम को तुमने खुले गगन में छोड़ा है, जैसा भी था ढांचा था तो उसको काहे तोड़ा है, उनसे कह दो खुला हुआ वन होता बेहतर जेलों से, उनसे कह दो खुला हुआ वन होता बेहतर जेलों से, हमने मुक्त किया अक्षयवट सजी, सजी अमर विश्व वेलों से, स्वर्ण बेड़ियों को न कभी हमने आभूषण माना है, टाट हटाकर ठाट बाट से स्वर्ण शिखर तक जाना है, है ना। और तब से हम लगातार सोचते थे कि ये मेरी कविता उससे मंचों पे पढ़ता था।
ये अलग-अलग विधाओं के माध्यम से आपने जनजागरण का काम किया। कभी आप कवि हृदय हो जाते, कभी आप आर्टिस्ट हो जाते, कभी पेंटर हो जाते, कई बार आप एक ऐसे कार्टूनिस्ट हो जाते, कभी एक बतौर वक्ता, ओजस्वी वक्ता बतौर देखने को मिलते, कभी आप इतना बिल्कुल अपडेट होकर अपने आप को इस विधा में, अ, कंप्यूटर के क्षेत्र में भी काम करते हुए दिखाई देते। कि भी, किसी भी तरह आपने इस मूवमेंट को खूब सतत जारी रखा, twenty four into seven, three sixty five days, आगे वर्षों वर्षों का निरंतर संघर्ष रहा है आपका। आज आप Ayodhya होकर आए हुए हैं, लगातार मूवमेंट आपका Ayodhya में चल रहा है। अब आप रथ यात्रा की एक वापस पुनः तैयारी कर रहे हैं, इससे पहले आप श्रीलंका से Ayodhya तक यात्रा निकाल चुके हैं। अगर ये इतने सारे घटनाक्रम मीडिया से दूर रह के, पब्लिक सिटी से दूर रह के करना, प्रतिसाद बहुत मिला।
प्रतिसाद बहुत मिला। बाल किशन जी, तुम तो यहीं का नहीं, मैं भी यहीं को मालवा को रहे वालो, लेकिन मैंने एक बात बताई ना, अपना छोटा गांव में रह के राजगढ़ को रहे वालो, और राजगढ़ से अगर मान लो ब्यावरा भी जाते थे तो हमारे लिए सपना होता था। indore का हम नाम सुनते थे बचपन में, झांकियाँ होती है, लेकिन indore क्या होता है, राजबाड़ा क्या होता है, सब सपने थे। आज उनसाठ बार होके आ चुका हूँ, अभी साठवीं बार फिर जा रहा हूँ अमेरिका, वेस्ट इंडीज इतनी बार, लंदन इतनी बार। अच्छा, और बचपन में जिनके हम खाली नाम सुनते थे तो उनके साथ रहने का मौका मिला, है ना। राम जी की कृपा रही कि आज देश के कौन व्यक्ति ऐसे दुनिया के, माननीय मोदी जी तो आठ दस साल उनके साथ काम किया ramjanmbhumi कारण, श्रद्धेय अशोक सिंघल जी के साथ में, बाबा रामदेव आचार्य, तो इतने मतलब हर फील्ड के लोग मिलते गए। देखो सच बात क्या है कि अगर मान लो गैस है तो कहीं से भी निकलेगी और जहाँ से निकलेगी अपना प्रभाव करेगी। अब हम अगर दीवारों पेंटिंग कर रहे थे, सरकार पुलिस आ गई कि दीवार पेंटिंग नहीं तो मत करने दो, भाषण देने से कैसे रोकोगे? और अगर भाषण देने से रोक दे तो हम कविता करेंगे, और कविता करते तो हम चुपचाप कार्टून बना के अलग हट जाएंगे, और कार्टून रोक दे तो हम कुछ भी करेंगे, नहीं तो हम, हम कुछ भी करके जनता में जाकर कुछ भी करेंगे। मतलब हमारे अंदर की जो आग है वो तो निकलेगी। मतलब सबसे बड़ी अंदर अगर आग है तो उसको निकलने का माध्यम कुछ भी हो सकता है, और ये माध्यम परमात्मा ही देता गया। मैं कोई
ये, ये, ये आग जो आपके भीतर एक क्रांतिकारी वाली, इसकी वजह से आपके दिक्कत भी बहुत आई होगी, लगातार आपको शहर छोड़ना पड़े होंगे, प्रदेश छोड़ना पड़े होंगे, अलग अलग कार्यस्थल बनाने पड़े होंगे।
मैं उज्जैन में पढ़ा, फिर उज्जैन छोड़ के इसलिए कि उस समय सरकार थी, दीवारों पेंटिंग नहीं कर सकते थे, करो तो पुलिस पकड़ती थी। पचास तरीके तो भाग के इधर से निकल के प्रयाग, फिर Ayodhya चला गया। Ayodhya में मौका मिला, फिर Ayodhya के बाद सीबीआई लग गई तो वहाँ से निकल गए, दिल्ली चले गए, फिर लफड़ा नहीं हो इधर नहीं रह सकते थे, फिर बम्बई चले गए। तो अब वो जो एक जगह रह के काम करना होता है, कोई व्यक्ति नेतागिरी करके एक जगह अपना क्षेत्र बनाएगा, पर अब मेरे तो सारे क्षेत्र बन गए। अब मैं, अब ये निमंत्रण है तो बम्बई निमंत्रण पहुंच गया, मध्य प्रदेश वालों का हमारे यहाँ के महत्वपूर्ण व्यक्ति है, Ayodhya वाले बोल रहे हैं हमारे ही हैं। तो ये जो मज़ा होता है ना, अपन सब जगह के हैं, मतलब जो राम का वो सबके काम का। तो अब ये क्या होता है कि जिसको मैं आपसे, आप ये चर्चा करना चाह रहे हैं भाई इतने दिनों में काम करते आए, अलग अलग क्षेत्रों में काम करते आए, आपके जी टी वी में काम किया इतने दिनों तक मैंने, तो ये तो क्या हमको जो काम मिलता है उसमें भिड़ते गए। क्योंकि आप जानते हैं कि वर्तमान में क्या है, एक टेक्निक है कि आदमी की स्पेशलिटी चाहिए, तो एक आदमी इसमें स्पेशल है तो वही होगा। लेकिन अब मेरे को तो ऐसा हुआ, मेरी प्रदर्शन लगी थी वेस्ट इंडीज़ में, भाई मेरी प्रदर्शन लगी वेस्ट इंडीज़ में हाथ की पेंटिंग की, वहाँ किसी ने आग लगा दी। आप विदेश में जाके भारत का नाम ऊंचा कर रहे हो तो लोग बुरा तो लगेगा, तो किसी ने आग लगा दी, तो मुझे लगा कि प्रदर्शनी में आग लगी तो मैं क्या करूँ। तो वहाँ के लोग बड़े अफसोस करके, बाबा जी आपकी पेंटिंग ही जल गई। तो मैंने उनको एक बात की, पेंटिंग जली लेकिन मैं जिंदा हूँ। तो फिर मैं यहाँ उस समय जी में काम कर रहा था कंप्यूटर, तब बिल्कुल कंप्यूटर ऐसा हुआ होता था, तो मैं, मतलब आपको हंसी आएगी, हमारा जो कंप्यूटर था जी टी वी में उसकी रैम बत्तीस एम बी थी। <laughs> आज, आज एक मोबाइल की रैम भी दस दस जी बी बीस बीस जी बी होती है। तो उससे हमने काम स्टार्ट किया, फिर बनाते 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 आज हम यहाँ तक पहुँचे। तो साथ में अपडेट रहना तो इसलिए ज़रूरी था ना कि भाई आप भागते रहे। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि होता क्या है कि मेरे साथ के कई सारे मित्र हैं, उनकी हालत ही, उनको जब मोबाइल देखता था, उनको नया नया मोबाइल आया तो उनको लगता था मोबाइल हमारे काम की चीज़ नहीं है। तो उनको अगर मैं फ़ोन भी करूँ, उन्होंने मोबाइल खरीद भी लिया तो नंबर सेव करने के लिए उनके बच्चों को देते थे।
है ना। और मैं ये इस माध्यम से ज़रा सा बोल रहा हूँ, क्योंकि ये मैं जो बोल रहा हूँ ये भी राम का ही काम है। जितने लोग बुजुर्ग हो जाते हैं ना, बुजुर्ग सोच के सोचते हैं कि हम क्या करें, तो जामवंत की मजबूरी होती है, बोलती है मेरा हाथ पैर कमजोर हो गया, हनुमान जी काम करेंगे। लेकिन अगर मान लो जामवंत और हनुमान दोनों का कॉम्बिनेशन बन जाओ तो, पर उसके लिए आपको अपडेट होना पड़ेगा।
परिणाममूलक कार्य हो जाए।
परिणाममूलक काम इसलिए कि पहले जनरेशन चेंज होती थी सौ साल में, दो सौ साल में, एक बाप और बेटे की जनरेशन में पच्चीस साल का अंतर होता था। पर आजकल तो साल भर में तो टू जी से थ्री जी, थ्री जी से फोर जी, फोर जी से फाइव जी, आप सिक्स जी की बात कर रहे हैं, तो आजकल तो दो महीने के अंदर जनरेशन चेंज हो रही है। एक
आप ayodhyadham में एक बड़ी खूबसूरत प्रदर्शनी लगाने जा रहे हैं लगातार, क्योंकि जिन लोगों का संघर्ष रहा हुआ है उसमें कई कांग्रेसी भी है, आपने जिस तरह से बताया, क्या है पूरा आपका प्लानिंग?
ये एक, एक व्यक्ति थे दाऊदयाल खन्ना, तो उनने सबसे पहले प्रपोजल बनाया। <clears throat> मतलब ये तो मालूम था ramjanmbhumi बंद थी, लोगों ने संघर्ष भी किया था, मूर्ति संघर्ष करके रखी, वहाँ के कलेक्टर ने योगदान दिया। लेकिन एक दाऊदयाल खन्ना थे, कांग्रेस के मंत्री थे मुरादाबाद से, तो उनने सबसे पहले इसको कहा कि भाई बनना चाहिए, लेकिन कांग्रेस में कौन बात सुनेगा उनकी। तो उन्होंने संघ के लोगों को पकड़ा, भैया मेरी तो इच्छा है मंत्रालय गया बाहर में सब कुछ जाए, राम जी Ayodhya का मंदिर, मथुरा का मंदिर यहाँ का बनना चाहिए। उनने पीछे पड़ के हिंदू जागरण के लोगों से मिले, संघ से मिले, बोले आप ये काम करवाओ। फिर उनने इन लोगों में जोश भरा, फिर इन लोगों में बात आई तो ये लोग विश्व हिंदू परिषद तक बात गई, संघ तक बात गई, और सब जगह जाने के बाद में जब बात आगे बढ़ती रही फिर लोगों ने स्वीकार कर लिया, तो इस मुद्दे को आगे लिया। फिर वो ramjanmbhumi मुक्ति समिति के अध्यक्ष भी रहे, तो उनने चालू किया। बाद में इसमें कई लोग जुड़ते गए, फिर बाद में युवा लोग जुड़ते गए। तो विश्व हिंदू परिषद पहले ऐसी जनव्यापिनी थी, लेकिन परमात्मा किसी के लिए कोई काम करता है ना तो उसे कई गुना देता है। मैंने परमात्मा के लिए थोड़ा सा काम किया तो परमात्मा ने छोटे से satyanarayanmory गांव के, गांव का आदमी के उठा के उनने babasatynarayanmory बना दिया। ये विश्व हिंदू परिषद छोटी सी संस्था थी, विश्व हिंदू परिषद बना दिया है ना।
बड़ा काम करो तो बड़ा फल मिलता है।
यही राम जी थे कि मतलब वो बीजेपी की दो सीट की पार्टी थी, उस दो सीट से आज विश्व हिंदू परिषद को सबसे बड़ा बना दिया। यही राम जी थे कि मोदी जी थे, छोटा सा काम कर रहे थे, आज राम जी ने मतलब मोदी जी को ये बना दिया, योगी जी को क्या बना दिया। तो राम जी अपने पास बचा के नहीं रखते भैया। मैं तो बोलता हूँ कोई अगर थोड़ा सा देता है तो उसको उसका कई गुना मिलता है। मतलब ये तो मैंने बताया ना आपको कि परमात्मा कई गुना लौटाता जितना देते हैं। तो लोग मुझसे पूछते हैं कि बाबा जी आपने काम किया, आपको क्या मिला? ऐसा
आप, आप प्रदर्शनी में क्या मुख्य रखने वाले?
प्रदर्शनी तो ये जब से ये राम जी थे, फिर राम गए, फिर कितनी रामायण में उसका उल्लेख है, फिर कुश ने मंदिर बनाया, विक्रमादित्य ने मंदिर बनाया, फिर कब टूटा, सुहेलदेव ने क्या किया, फिर मीर बाकी ने मंदिर तोड़ा, फिर कितने लोगों ने उसमें काम किया। अभी तक ऐसे कई लोग थे जो जूते नहीं पहनते थे, तो वो भी उन, उनका भी उसमें उल्लेख है। बाद में दिसंबर का उल्लेख है, कुछ साधु संत जिन्होंने काम किया उनका उल्लेख है। तो ऐसे अभी सभी लोगों का उल्लेख उसमें मैंने प्रदर्शनी में किया है। तो वो एक बड़ी साठ सत्तर चित्रों की मैंने आपको एक पुस्तक
इतने इतने थोड़े से दिनों में एक बार फिर आप Ayodhya के लिए यात्रा निकालने जा रहे हैं और उस यात्रा की शुरुआत विक्रमादित्य नगरी उज्जैनी से करने वाले kailashvijayvargiya जी से आपने बातचीत की है। एक सुंदर सा रथ तैयार किया जा रहा है।
अभी बात करना, क्योंकि मेरे को यात्रा निकालने का जो भैया देखो एक बात सीधी है, यात्रा निकालने का खर्चा तो या जो भी उसका व्यवस्था होगी यूपी गवर्नमेंट करेगी, है ना। सरकार या मध्य प्रदेश में पहले भी थी, लेकिन शिवराज जी इसमें के मुख्यमंत्री थे कि बाईस करोड़ बजट था, उनने घटा के पाँच लाख कर दिया था।
मैं बता रहा हूँ ना, और राम जी ने उनको छोड़ा। कई बार लोग बोलते हैं राम जी, भैया राम जी आगे भी बढ़ाते हैं और राम जी किसी को अर्श से फर्श तक पहुँचाते हैं और फर्श से अर्श तक पहुँचाते हैं। लेकिन अब मुझे लगा कि देखो आते से हिंदुत्व की बातें चालू हुई तो मेरे को तो किसी से स्वार्थ नहीं, किसी से बैर नहीं, मेरे को कोई विधायक बनना नहीं, मेरे को मंत्री बनना नहीं, मेरे को किसी से कहीं आश्रम बनाना नहीं, तो मैं तो अलग हूँ। लेकिन बता रहा हूँ कि भाई नए आए हैं, इन्होंने आते से हिंदूवाद का काम चालू किया तो मुझे मन में संतोष होता है। क्या तो मैं तो उनसे भी अनुरोध करूँगा, भाई मैं तो अनुरोध में क्या, मैं तो कमलनाथ से बोल दूँ कि इतना बड़ा हनुमान जी का मंदिर बनाया तो चलो साथ में तुम भी चलो, मैं तो उनसे बोल दूँगा। लेकिन चूंकि यहाँ इतने अच्छे हमारे हैं, यात्रा का स्वरूप उसमें सात आठ रथ रहेंगे, फिर उसमें तो मैं तो सभी तरह से हम रहेंगे, फिर संतों का रथ रहेगा, फिर एक सीता शक्ति रथ रहेगा, फिर उसमें एक रहीम रथ भी बना रहा हूँ।
क्या रहेगा?
मेरा मित्र है फैज़ खान, जो गया के लिए कर रहा था, जब राम का पिछली बार उद्घाटन हुआ था तो वो कौशल्या माता की जन्मभूमि से मिट्टी लेके गया था, तो एक रथ उसको दूंगा कि उसमें दलित भी बैठे हैं, उसमें ये भी बैठे, कोई रहीम का वंशज बैठे, कोई निषाद का वंशज बैठे, तो एक उनका ऐसे आठ दस रहेंगे। और सात आठ जगहों पे हम रथ को रोकेंगे रात को, तो उन सब जगह पे प्रदर्शन लगेगी, उन सब जगह पे रंगोली बनेगी, उस सब जगह नृत्य गान होंगे। तो ये वो उसके बाद जब Ayodhya पहुंच जाएगा तो हम सोचते हैं सरकारी कार्यक्रम में भी डिस्टर्ब ना हो, हमको भी ना हो, क्योंकि मैं जानता हूँ जितने लोग जा रहे हैं, बड़े बड़े उद्योगपति जा रहे हैं, उस दिन करीब सौ से ज़्यादा प्लेन लखनऊ वहाँ उतरेंगे, इतने हेलीकॉप्टर उतरेंगे, वो Ayodhya का एयरपोर्ट भी इतना बड़ा नहीं, वहाँ इतने सौ हेलीकॉप्टर और सौ हवाई जहाज उतर के कहाँ खड़े होंगे, पर इतनी फ्लाइटें उतरेंगी, लोग उतरेंगे, ट्रेन इतनी जा रही है, और वहाँ के लोगों के रिजर्वेशन की, क्योंकि एक बात है ना, इतने बड़े आयोजन में अगर सड़क के किनारे एक रस्सी बम भी फूट जाएगा ना, तो इसलिए सरकार गलत नहीं करी, लोग बोलते क्यों नहीं जाने दे रहे, उसको नहीं करे, है ना। तो ये है, हम भी यात्रा को मतलब उन्नीस बीस तक पहुँचा देंगे, फिर वहाँ विश्राम करा देंगे, और उसके बाद जहाँ जहाँ आसपास राम के स्थान है भाई, जैसे कि अब जिन लोगों ने राम का इतना स्वागत किया, नंदीग्राम, भरत जी इतने दिन तक रहे, चरण पादुका रही, चरण पादुका लेके जा रहे हैं, तो मैं इसमें क्या कर रहा हूँ, जो चरण हम श्रीलंका से लेके आए थे वही चरण स्थापित करेंगे।
तो चित्रकूट से किस तरह की यात्रा?
फिर चित्रकूट से वो एक बड़ा रथ रहेगा, उसमें वो भी रहेंगे, राम जी की मूर्ति है, आगे हनुमान जी हैं, फिर भरत जी सिर पे खड़ा हो लेके, उसके पीछे हमारा दूसरा रथ चलेगा, उस पर मंच चलेगा, फिर बाकी गाड़ियाँ चलेगी, और फिर हर शहर में एक हज़ार दो हज़ार लोग मोटरसाइकिल उस पर आगे आगे चलेंगे। तो बड़ा है कि तो जितना देखो मैंने यात्रा निकाली थी, आपको मैं एक नमूना देता हूँ, क्लिप मिल जाएगी। जब हम श्रीलंका से Ayodhya की यात्रा थी तो मेरे मन में एक इच्छा थी, और मेरे मन की इच्छा थी कि राम जी जब चौदह साल जंगल रहे तो चौदह साल तक जंगल राम घर घर रहे, धर्मशाला नहीं, होटलें नहीं, कोई लॉजिंग सिस्टम नहीं, Ayodhya से कोई पैसा लेके नहीं गए, कहीं से कुछ भी नहीं, तो जंगल सीधे आदमी बन के पहुँच गए और जंगल वालों ने उनको खिलाया पिलाया। आज ये नगर वाले नहीं करेंगे। मैं क्यों मन में बात आती थी, कोई गांव का आदमी अगर शहर में अपना सामान बेचने आता है, भुट्टे बेचने आता है, और रात को अगर उसके पास पैसा ना हो और वो फंस जाए, तो यहाँ चार लोग ऐसे नहीं उसको घर में बुला कर सम्मान से भोजन करा दें, भीख देना बात अलग है, लेकिन सम्मान से भोजन नहीं कराएंगे। जबकि ये करोड़पति है लेकिन दस रुपये खर्च नहीं करेगा। लेकिन शहर का आदमी वो गांव चला जाए और किसान अगर भुट्टे बना रहा हो तो वहाँ उसको भुट्टे भी खिलाएगा, पानी पिलाएगा, चाय पिलाएगा, बिस्तर देगा। तो भैया ये वनवासी तो आज भी वही हैं, नगरवासी बदलें। तो मेरे मन में था जिनने चौदह साल तक राम की सेवा की, हम उनके पाँव छू के आए, हम उनका सम्मान करके आए। तो मैं यहाँ से जब गया था साउथ में, तो भैया अपना तो मालवा का लोग यार, जब तक रोटियाँ नहीं खावा तब तक पेट नहीं भरा है, चावल से तो अपना काम नहीं चले। तो हम यहाँ से गए थे तो हमारे साथ में सब लोग गए थे, ये प्रेमा गई थी, मेरा दोस्त राजेश गया था, कई लोग गए थे। तो हम यहाँ से रोटी पानी का सामान और आटा और गैस में सब भर के, हमारे एक मित्र हैं, देखो राम जी कैसी कैसी व्यवस्था करते हैं। हम सोच रहे हैं कि छोटे से रथ के ऊपर निकालें, छोटा हाथी ले लें, चार सात ले लें। तो अग्रवाल पेकर्स एंड मूवर्स बड़ा ग्रुप है, रमेश जी अद्भुत व्यक्तित्व, मतलब बता रहा हूँ राम का काम करने वाले व्यक्ति अब भी हैं। उन, उनके तीन हज़ार ट्रक चलते हैं। उनके मन में केवल एक बात, यार मेरे ट्रक लोग चला रहे लेकिन मेरे ड्राइवर एक्सीडेंट क्यों होते हैं, सो नहीं पाते हैं। तो उनने ड्राइवरों की सुविधा के लिए जगह जगह मतलब कैंप लगा दिए, कोई भी ड्राइवर फ्री में जाकर रह सकता, सो सकता है और उसके पाँव धोए जाते हैं। मतलब तो उनने जब मेरा कंसेप्ट सुना तो बोले बाबा जी ये तो आप कमाल कर रहे हो, और वो खुद पीछे पड़ के उन्होंने इतना बड़ा रथ दे दिया है ना, वो पूरा बनवा के। अभी मेरे पास तीन चार दिन में यहाँ उनकी गाड़ी आ जाएगी। दूसरी बार मैंने उनको संकोच किया, मैंने भाई साहब Ayodhya जनकपुर यात्रा ले जा रहे, बोले बाबा जी संकोच मत करो, फिर रथ उनने दिया, पर फिर उनने रथ भेजा रहा है, तो वो बड़ा रथ हमारे साथ जा रहा है, है ना। तो रथ था, फिर लोग मिल गए, फिर साउंड सिस्टम वाले मिल गए, मूर्ति वाले मिल गए, चरण मिल गए। तो
बाबा जी आप तो काफ़ी ओजस्वी वक्ता और जब बोलना स्टार्ट करते तो ऐसा बिल्कुल अरवल अविरल जल की धारा जिस तरह से बहती है ना, कोई वही अंदाज जो आपके मुखारविंद से नजर आता है। लेकिन सुन लिया अब, लेकिन अब आपका काव्य पाठ सुनना चाहेंगे क्योंकि Ayodhya dham में रामलला विराजित होने वाले, पुनः प्राण प्रतिष्ठित होने वाले, और आपका जो मन है काफ़ी एनर्जी से प्रफुल्लित है। एक सुंदर सी कविता।
मैं एक कविता कुछ मांगती हैं, क्योंकि ये मंदिर बन जाए तो मैं हर जगह एक बात बोल रहा हूँ कि मंदिर बन जाएगा इसकी खुशी मनाना, पर ये मंदिर टूटा क्यों था इस बात को मत भूल जाना। भविष्य में कोई मंदिर ना टूटे, भविष्य में कोई संकट पैदा ना हो, भविष्य में देश गुलाम ना हो, तो इसके लिए मेरी इन बातों को याद रखना कवि की ओर से कि फिर मत कहना कवियों ने ना अपना धर्म निभाया था, फिर मत कहना कवियों ने ना अपना धर्म निभाया था, हम बोलेंगे गीत ये हमने बार बार दोहराया था कि स्वर्ग मिलेगा इसी वास्ते हमने हरदम दान किया, स्वर्ग मिलेगा इसी वास्ते हमने हरदम दान किया, कहा गया उसको ना समझा आंख मीच कर मान लिया, मंदिर ऊंचे बनवा करके स्वर्ण कलश चढ़वाए थे, फर्शों में हीरे मोती माणिक पन्ना जड़वाए थे, आंख मीच कर सोचा हमने पाप हमारे छूट गए, और आंख खुली तो देखा उनको चंद विधर्मी लूट गए, आंख खुली तो देखा उनको चंद विधर्मी लूट गए, टूट गए देवालय जिनको श्रद्धा से बनवाया था, फिर मत कहना कवियों ने ना अपना धर्म निभाया था, हम बोलेंगे गीत ये हमने बार बार दोहराया था।
हम ईश्वर को बाँध रहे अपने घर की दीवारों में। भाई अयोध्या का राम का मंदिर है तो अपने घर के राम के मंदिर में पूजा कर लो, फिर क्या दिक्कत है? अब ये तीस दिसंबर को, मतलब ये बाईस तारीख को जब वहाँ प्राण प्रतिष्ठा हो रही है तो हम आह्वान कर रहे हैं पूजा करो, दीप जला के घर के बाहर रखो, अपने राम के मंदिर में जाओ, पूरे मोहल्ले को बुला के इकट्ठा करो, जिनको प्रसाद बांटना तो पूरे मोहल्ले के बच्चों को प्रसाद बांटो। अपनी भक्ति अगर मान लो कमरे में भक्ति बैठ के करी, तुम्हारे राम रहे तो वो राम का मंदिर भी टूटेगा, तुम्हारे राम तुम्हारी रक्षा भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि मंदिर के राम ने अपना मंदिर नहीं बचाया, तुम्हें क्या बचाएंगे। तो मेरा कहना मेरे राम और तुम्हारे राम मिलके अपने राम बन जाए कि हम ईश्वर को बांध रहे अपने घर की दीवारों में, खोट कहीं ना कहीं मगर है भक्ति भरे विचारों में। हम अपने ठाकुर को सोने चांदी से मड़वाते हैं, ठाकुर का है नाम प्रतिष्ठा हम अपनी बढ़वाते हैं। ठाकुर को अपनाते, ठाकुर को अपनाते अपनाते ठाकुर की राह नहीं, और दुनिया जिस ठाकुर की उस दुनिया की है परवाह नहीं, दुनिया जिस ठाकुर की उस दुनिया की है परवाह नहीं। सचमुच अगर तुम्हारे ठाकुर दुनिया भर के ठाकुर हैं तो गले लगाओ उन्हें जिन्हें ठाकुर ने गले लगाया था। फिर मत कहना कवियों ने ना अपना धर्म निभाया था। हम बोलेंगे गीत ये हमने बार बार दोहराया था, हम बोलेंगे गीत ये हमने बार बार दोहराया था। क्योंकि जैसा मैंने कहा ना, अगर मेरे राम और आपके राम मिलके एक रहे, क्योंकि ये मंदिर क्यों बना रहे हैं? अमरनाथ का पथ भी अलगावों का शिकार हुआ। अमरनाथ पे गोली चलती रहे, राम का मंदिर भव्य बन जाए तो मतलब क्या निकला? लेकिन देखो राम का मंदिर बन रहा है, अमरनाथ भी सुरक्षित हो रहा है। राम का मंदिर बन रहा है, अब संकट मोचन पे बम नहीं फट रहे। राम का मंदिर भी बन रहा है, मथुरा के लिए आवाज़ उठ रही है, ये हम चाहते थे क्या? तो हम तो एक बात मानते हैं, हमारे रूप में अवतार तो कोई कम नहीं होते हैं। राम जी गए, कृष्ण जी आ गए, वो गए, वो चले आए, तो कोई बात नहीं, हमारे लिए परमात्मा नया अवतार लेके आ गया। आज योगी जी काम कर रहे हैं, ये काम कर रहा है, अशोक सिंघल हमारे अवतार थे, है ना। और छोटे से छोटा किसी वानर का अवतार है, कोई नल नील का अवतार है। तो हम तो इस बात को बार बार कहते हैं कि हम जहाँ पर हैं प्रभु राम के अवतार बन जाएं और खुद राम बनने का प्रयास करें, क्योंकि खुद राम बने बिना काम नहीं चलेगा। अमरनाथ का पथ भी अलगावों का शिकार हुआ, बर्फीला हिमवान बारूदों में जलकर अंगार हुआ, प्रांतवाद के खंजर से घायल गंगा कावेरी है। राम का मंदिर बन जाए और गंगा के पानी के लिए बिहार उत्तर प्रदेश लड़ता रहे, कावेरी के पानी के लिए तमिलनाडु केरल लड़ता रहे, फिर काहे का राम? राम के मंदिर बनने का मतलब है देश पूरा केरल से लेकर कर्नाटक तक एक हो। अब उत्तर दक्षिण की बात खत्म खत्म हो जाए। प्रांतवाद के खंजर से घायल गंगा कावेरी है, जातिवाद के अंधियारे की छाई रात घनेरी है, इन सब का हल राष्ट्र प्रेम, इन सब का हल राष्ट्र प्रेम जो मंदिर से उपजाना है, और टाट हटाकर ठाट बाट से स्वर्ण शिखर तक जाना है।
क्या बात है, क्या बात है, बहुत ही सुंदर बाबा जी, वाकई आपको सुनो तो सुनते ही रह जाओ। और आपने TALK से चर्चा की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, thank you, जय श्री राम, जय श्री राम।